Hello friends, welcome back. तो आज की वीडियो एडिटिंग क्लास में हमारा टॉपिक है how to add lower thirds in your video. किस तरह से आप अपनी वीडियो के अंदर जो है वो Lower Third को ऐड कर सकते हैं। Lower Third आप जानते होंगे कि कुछ videos के नीचे बॉटम में लेफ़्ट साइड से यहाँ से कुछ text जो है वो डिस्प्ले होता है और फिर दोबारा जो है वो यहाँ से गायब हो जाता है। तो उसको ऐड करने के लिए हम यहाँ पर आएंगे text पर, टाइटल्स पर। टाइटल पर आने के बाद आपने ऑल पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको मुख्तलिफ़ किस्म के टाइटल जो हैं वो नज़र आ जाएंगे, आप उनको प्रीव्यू भी कर सकते हैं। तो Lower Third के लिए ये एक हमारे पास टेम्पलेट पड़ा है, इसको हम यहाँ पर ऐड करेंगे। इसकी ड्यूरेशन को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब इसके अंदर text को एडिट करने के लिए इस पर आप डबल क्लिक करें और यहाँ से आप text कुछ भी चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं कुछ भी लिख देता हूँ। अब इसको हम प्ले करके देखते हैं यहाँ से, तो हमारे पास एक animated Lower Third जो है वो आ गया है। आप इसमें कुछ भी आ, लिख सकते हैं। तो ये एक मेथड था। अब दूसरा मेथड कोई और अगर आप स्टाइल जो है वो यहाँ पे ऐड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। आ, मैं यहाँ पे इसको ऐड करूँगा और इसके अंदर text जो है उसको मैं चेंज कर दूँगा। फॉर एग्जांपल मैं लिख देता हूँ फेसबुक लिख देते हैं। तो अब इसका साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा है तो इसको हम थोड़ा सा कम करेंगे दोनों को। अब इसको यहाँ पे हम मूव कर देंगे। अब प्ले करके देखते हैं यहाँ से। तो इस तरह से आप अपनी videos के अंदर जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म का text जो है वो भी डिस्प्ले कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। See you in the next video.